तो hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करेंगे Vikas Lifecare एलटीडी के बारे में। So guys, Vikas Lifecare LTD में बिल्कुल रेड अलर्ट लग सकता है और देखा जाए तो गलती आपकी जो गलती है वो महंगी आपको पड़ सकती है। बिल्कुल बड़ी गिरावट आने वाली है गाइस। तो कैसे, तो काफ़ी कुछ बातें होने वाली है इस वीडियो में, तो वीडियो को एंड तक देखना, इसके पैटर्न्स को समझने की कोशिश करेंगे और पैटर्न्स में क्या है उसको भी हम देखेंगे। तो गाइस यहाँ पर अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो फॉर शेयर्स के अपडेट्स के लिए, शेयर्स के लेटेस्ट न्यूज़ के लिए। तो गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस अभी तक आपने मेरे telegram channel को ज्वाइन नहीं किया है तो उसकी भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, तो जाकर सीधा ज्वाइन कर सकते हो। तो गाइस Vikas Lifecare में अगर देखो तो यहाँ पर कहीं ना कहीं जो पब्लिक है वो बिल्कुल अपनी होल्डिंग बढ़ा रही है। तो गाइस आप होल्डिंग बढ़ा रहे हो, बट आप होल्डिंग बढ़ा रहे हो और जो बड़े खिलाड़ी है वो होल्डिंग घटा रहे हैं, तो ये यहाँ पर तो इम्बैलेंस होता है स्टॉक में काफ़ी कुछ। और देखा जाए तो दिसंबर 2020 में कैसे इम्बैलेंस हो रहा है मैं बताता हूँ। दिसंबर 2020 में यहाँ पर Vikas Lifecare में तिरपन पॉइंट एक परसेंट की होल्डिंग थी पब्लिक की। मार्च 2021 में पब्लिक की होल्डिंग बढ़ बढ़ गई, काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई गाइस, और उनासी पॉइंट बयानवे प्रतिशत की ये होल्डिंग हो गई। जून 2021 में ए होल्डिंग अठहत्तर पॉइंट सेवन परसेंट की रह गई, मतलब होल्डिंग घटी। फिर होल्डिंग बढ़ी कब? सितंबर 2021 में कितनी? पिचासी पॉइंट सत्रह परसेंट की होल्डिंग बढ़ी। और दिसंबर 2021 में पच्चीस पिचासी पॉइंट अठारह परसेंट की होल्डिंग बढ़ी। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर होल्डिंग बढ़ रही है पब्लिक की, बट यहाँ पर सिर्फ पब्लिक की ही होल्डिंग बढ़ रही है, बाकियों ने तो होल्डिंग यहाँ पर हटाना स्टार्ट कर दी है। अगर देखो तो दिसंबर 2020 में एफआई की होल्डिंग काफ़ी तगड़ी थी, कितनी? तेरह पॉइंट अठारह प्रतिशत की। 2021 मार्च में अगर देखा जाए zero point zero two percent की होल्डिंग है। जून 2021 में वन पॉइंट उन्नीस परसेंट की होल्डिंग है, मतलब बढ़ी। सितंबर में और घटा दी zero point zero two percent की, और दिसंबर में तो ऑलमोस्ट इन्होंने होल्डिंग यहाँ पर ख़त्म ही कर दी है, पर तो भी यहाँ पर zero point zero one percent की होल्डिंग है। तो गाइस यहाँ पर आप होल्डिंग बढ़ा रहे हो और एफ I S holding कम कर रहा है, डी I S यहाँ पर प्रमोटर्स खुद अपनी होल्डिंग हटा रहे हैं। प्रमोटर्स की होल्डिंग जहाँ पर दिसंबर 2020 में कितनी थी? तैंतीस पॉइंट बहत्तर प्रतिशत की। मार्च 2021 में घटा दी, बीस पॉइंट सात परसेंट कर दी। 2021 में भी यहाँ पर कम ही है, यहाँ पर जून 2021 में बीस पॉइंट जीरो नौ परसेंट, सितंबर में तो काफ़ी ज़्यादा नीचे आ गई। आप देख सकते हो सितंबर और दिसंबर की चौदह पॉइंट इक्यासी परसेंट है। तो होल्डिंग यहाँ पर ऑलमोस्ट काफ़ी घटा दी गई है और प्रमोटर्स की होल्डिंग बची है सिर्फ चौदह पॉइंट इक्यासी परसेंट, एफ I S की होल्डिंग बची है zero point zero one percent और पब्लिक की कितनी है eight eighty five point eighteen percent के आसपास। तो गैस पब्लिक अपनी होल्डिंग बढ़ा रही है और F I S D I S promoters अपनी होल्डिंग घटा रहे हैं। तो गाइस यहाँ पर आपको एक चीज़ समझनी होगी, यहाँ पर ये जो पैटर्न है, ये जो शेयर होल्डिंग पैटर्न है, इसका बैलेंस्ड होना ज़रूरी है।
यहाँ पर लोग होल्डिंग घटा रहे हैं, आप बढ़ा रहे हो, तो बिल्कुल यहाँ पर गिरावट पॉसिबल है। तो चार्ट को भी अगर आप देखो तो यहाँ पर आपको Vikas Lifecare एलटीडी में यहाँ पर हमने एक पैटर्न बनाया था, काफ़ी टाइम पहले मैंने बोला था यहाँ पर ख़रीदने के लिए, और जिन लोगों ने यहाँ पर बाय किया होगा प्रॉफिट उन्हें हुआ होगा। बट गाइस यहाँ पर एक चीज़ इंपॉर्टेंट है, स्टॉक में गिरावट आ सकती है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर हल्की सी भी प्रॉफिट बुकिंग नहीं आई है। यहाँ पर एक दो तीन चार, चार हफ्तों से जो स्टॉक में बढ़त है, काफ़ी तेज़ी से स्टॉक बढ़ रहा है, क्योंकि हम वन वीक टाइम फ्रेम पर देख रहे हैं तो चार हफ्ते, तो बिल्कुल तेज़ी से स्टॉक बढ़ रहा है और बिल्कुल भी यहाँ पर एक गिरावट तक नहीं है। अगर गाइस यहाँ पर अगर देखो तो जो एक कैंडल्स बनी है इनमें शेडो भी नहीं है। ये निचली कैंडल्स में है बट ऊपर की दो कैंडल्स में तो बिल्कुल आपको शेडो भी नहीं दिखने वाली है। सो गाइस यहाँ पर एक चिंता करने वाली बात है और जो आपकी गलती है, खरीद लिया है आपने बड़ी बड़ी क्वांटिटीज़ में, तो यहाँ पर यहाँ पर अगर देखा जाए तो यहाँ पर ब्रेकआउट कैसे मिला था, एक सपोर्ट लेवल था हमारे पास और एक रेजिस्टेंस लेवल था, फिर रेजिस्टेंस लिया, सपोर्ट लिया, सपोर्ट लिया और फाइनली दिया ब्रेकआउट और सीधा लगा दिया एक जंप। तो गाइस यहाँ पर आपको एक चीज़ समझनी होगी कि स्टॉक में अगर बढ़त आती है तो कहीं ना कहीं वो रिटेस्ट करने भी आता है। तो नए इन्वेस्टर्स के लिए एक सिंपल सी एडवाइस है गाइस, यहाँ पर तेज़ी में तो मत खरीदना क्योंकि बड़ी गिरावट पॉसिबल है और मार्केट पहले ही डाउन है, तो इसे आप रिटेस्ट करने का मौका दो। जैसे ही ये नीचे आए वैसे ही आप खरीद सकते हो। और ये नीचे कितना आ सकता है गाइस, दो से तीन रुपये तक ये नीचे आने की इसकी पॉसिबिलिटी है, नहीं तो एक या दो रुपये तक भी ये नीचे आ सकता है। फिर ये स्टॉक लगा सकता है एक बड़ा जंप। तो गाइस यहाँ पर आपको थोड़ा अवेयर रहना है। और Vikas Lifecare में अगर देखो तो फ्राइडे के दिन सात रुपये पचानवे पैसे पर स्टॉक ने क्लोजिंग दी थी और ज़ीरो पॉइंट पैंतीस पैसे तक स्टॉक यहाँ पर बढ़ा था फोर पॉइंट सिक्सटी वन परसेंट के हिसाब से। वही अगर देखो तो पाँच दिन में एक स्टेप बाय स्टेप बिल्कुल चढ़ रहा है। और यहाँ पर अगर देखो वन पॉइंट थर्टी रुपीज़ के आसपास का स्टॉक ने यहाँ पर रिटर्न दिया था उन्नीस पॉइंट पचपन प्रतिशत के हिसाब से। एक महीने में ही सिर्फ चार रुपये पचास पैसे तक का रिटर्न है ऑलरेडी दे चुका है one hundred and thirty point forty three percent के हिसाब से। और छः महीने में तो आप देख सकते हो तीन रुपये चवालीस पैसे का रिटर्न है छिहत्तर पॉइंट सत्ताईस परसेंट के हिसाब से। मार्केट कैप क्या है Vikas Lifecare का, तो आठ सौ पिचहत्तर पॉइंट छत्तीस करोड़ का मार्केट कैप है। पी रेशियो चार सौ सैंतीस पॉइंट तिरपन का है। ओपन कहाँ हुआ था स्टॉक सात रुपये पचानवे पैसे पे, हाई लगाया था सात रुपये पचानवे पैसे का और लगाया था सीधा लो सात रुपये पच्चीस पैसे का। वही गाइस अगर देखा जाए इसका हाई क्या है सेवन पॉइंट नाइन्टी फाइव का है जो बिल्कुल यहाँ पर लो पर आ गया है और लो है इसका दो रुपये छियालीस पैसे का। रेजिस्टेंस और सपोर्ट लेवल्स, तो रेजिस्टेंस लेवल आठ रुपये पंद्रह पैसे का है फर्स्ट वाला, सेकंड रेजिस्टेंस लेवल है आठ रुपये चालीस पैसे का और थर्ड रेजिस्टेंस लेवल है आठ रुपये पिचासी पैसे का। सपोर्ट लेवल्स में सात रुपये पैंतालीस पैसे का फर्स्ट सपोर्ट लेवल है, सेकंड सपोर्ट लेवल सात रुपये का है और थर्ड सपोर्ट लेवल छः रुपये पचहत्तर पैसे का है गाइस। वही अगर देखा जाए प्राइस परफॉर्मेंस, एक अच्छा इंप्रूवमेंट हमें दिखाई दे रहा है प्राइस परफॉर्मेंस में। यहाँ पर 90.82% के आसपास की यहाँ पर प्राइस परफॉर्मेंस हुआ है और बिल्कुल पॉजिटिव है। ईयर ऑन हाफ का 95.06% पॉजिटिव है। वही अगर देखो थ्री मंथ्स का जो प्राइस परफॉर्मेंस 88.10% पॉजिटिव दिखेगा और वन मंथ का 125.71% पॉजिटिव है गाइस और वन वीक का है 24.41%। ट्रेड वैल्यूज़ देखी जाए तो फाइव करोड़ के आसपास का यहाँ पर ट्रेड वैल्यू हमें देखने को मिला था और फाइव करोड़ का है कॉमन डिलीवरी। और गाइस यस्टरडे में अगर देखो तो टू करोड़ का ट्रेड वैल्यू है और टू करोड़ का कॉम्बिनेंट डिलीवरी है और वन वीक के एवरेज में टू करोड़ का ट्रेड वैल्यू, टू करोड़ का कॉम्बिनेंट डिलीवरी और वन मंथ के एवरेज में भी टू करोड़ का ट्रेड वैल्यू दिखेगा और टू करोड़ का कॉम्बिनेंट डिलीवरी। तो गाइस कहीं ना कहीं इतनी क्वांटिटीज़ में अगर शेयर्स उठाए जा रहे हैं तो प्रॉफिट बुकिंग भी आएंगी, काफ़ी क्वांटिटीज़ में शेयर्स को बेचा भी जाएगा और मार्केट पहले से ही नेगेटिव चल रहा है। और देखा जाए शेयर होल्डिंग पैटर्न और सॉरी गाइस यहाँ पर कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े, तो कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़ों में 84% जो लोग हैं बाय करने के लिए कह रहे हैं और 16% जो लोग हैं सेल करने के लिए कह रहे हैं। रेवेन्यू से यहाँ पर डाउन आए हैं 2019 के बाद। नेट प्रॉफिट अगर देखा जाए 2018, 19, 20 में प्रॉफिट में था Vikas Lifecare एक एक करोड़ और 2021 में सीधा माइनस तीन करोड़ पे आ गया। तो गाइस यहाँ पर थोड़ा आपको अवेयर रहना पड़ेगा, नहीं तो आपकी एक गलती आपको महंगी पड़ सकती है। सो गाइस वीडियो अगर अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.